जय हिंद साथियों। तो BSF constable tradesman examination 2023 जिसमें सबसे पहले फिजिकल हो रहा है, बहुत सारे लोगों का फिजिकल हो चुका है, एक से दो दिन में इसका संपूर्ण फिजिकल समाप्त हो जाएगा। अब यहाँ पर हम बात करते हैं इसके रिटर्न एग्जाम के बारे में, क्योंकि फिजिकल के बाद आपका रिटर्न एग्जाम होना है। तो रिटर्न एग्जाम इसका कब तक होगा? और देखिए फ्रेंड्स, इसका रिटर्न एग्जाम ऑनलाइन होगा। बहुत सारे लोगों का डाउट आ रहा था ऑनलाइन होगा या फिर ऑफलाइन होगा। तो इसका रिटर्न एग्जाम ऑनलाइन होगा, क्यों होगा और कब तक होगा उसके बारे में बात करेंगे और इसके सिलेबस के बारे में भी हम डिस्कस करेंगे कि क्या आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक दिखेगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। उससे पहले चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर जरूर क्लिक कर लीजिएगा। इससे रिलेटेड जो भी आगे का अपडेट होगा आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा। तो यहाँ पर देखें फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करते हैं एग्जाम ऑनलाइन होगा या फिर ऑफलाइन होगा और कब तक इसका एग्जाम होगा। तो देखिए फ्रेंड्स, अब आपके पास टाइम बहुत ही कम बचा हुआ है, लगभग एक मंथ से कम का भी टाइम बचा हुआ है। तो आप फुल डेडिकेट होकर इसकी तैयारी कीजिए। और अगर आप स्पेशल इस भर्ती की तैयारी करना चाहते हैं और अपना सिलेक्शन लेना चाहते हैं तो इसके लिए बेस्ट बुक के बारे में बात करें तो आपको चक्षु पब्लिकेशन की मिल जाती है। इस बुक में इस वैकेंसी के लिए जो भी सिलेबस जारी किया गया है तो संपूर्ण सिलेबस को इसमें कवर किया गया है। इसके जरिए आप अपनी तैयारी को बेहतर कर सकते हैं, अपनी फुल तैयारी इस बुक के जरिए आप कर सकते हैं और इसके जरिए आप निश्चित ही अपनी सफलता को श्योर कर पाएंगे। तो इस बुक को आप ऑनलाइन बाई कर सकते हैं। ऑनलाइन बाई करने का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और इसका प्रैक्टिस सेट भी आता है जिसके जरिए आप अपनी तैयारी को और भी बूस्ट कर सकते हैं, अपना कॉन्फिडेंस और भी डेवलप कर सकते हैं, क्योंकि प्रैक्टिस सेट का बहुत बड़ा रोल होता है आपके एग्जाम में। तो जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे आपका कॉन्सेप्ट उतना ही बूस्ट होगा। तो बुक एंड प्रैक्टिस के जरिए आप निश्चित ही अपने सफलता को श्योर कर पाएंगे। इसे आप बाई कर लीजिएगा, दोनों का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। देखिए, जब इसका नोटिफिकेशन आया था तो इसमें जो इसका सिलेक्शन प्रोसेस था वो चेंज था। उसमें सबसे पहले रिटर्न एग्जाम बोला गया था कि आपका सबसे पहले रिटर्न एग्जाम होगा और ये भी बताया गया था कि आपका रिटर्न एग्जाम या तो हम ऑनलाइन करा सकते हैं अर्थात सीबीटी बेस करा सकते हैं या फिर हम ओएमआर बेस करा सकते हैं। उसमें दोनों ऑप्शन दिया गया था कि हम सिचुएशन के अकॉर्डिंग इसमें से कोई भी करा सकते हैं। तो अब यहाँ पर देखिए, आपको पता होगा कि बीएसएफ एचसीएम का जो एग्ज़ाम है आपको पता होगा कि वो ऑनलाइन हो रहा है और इसका एग्ज़ाम जो कंडक्ट करा रहा है वो टीसीएस कंडक्ट करा रहा है। और सेम सिचुएशन बीएसएफ एचसीएम के एग्जाम में भी हुआ था, उसमें भी सबसे पहले बोला गया था कि रिटर्न एग्जाम होगा, किंतु बाद में उसका सिलेक्शन प्रोसेस चेंज हुआ, उसमें भी सबसे पहले फिजिकल हुआ और अभी इसका रिटर्न एग्जाम हो रहा है। इसका रिटर्न एग्जाम जो चलेगा वो केवल दो दिन ही चलेगा, सत्रह एंड अट्ठारह, दो दिन में इसका रिटर्न एग्जाम समाप्त हो जाएगा। अब इसके बाद आपका जो रिटर्न एग्जाम होगा वो TRADESMAN का ही होगा बीएसएफ की भर्ती में। तो एग्जाम ऑनलाइन होगा क्योंकि इनका एजेंसी जो है वो हायर हो चुका है, टीसीएस इनका एग्जाम कंडक्ट करा रहा है। तो यही एजेंसी सेम आपका BSF का भी एग्जाम कराएगी। तो आपका एग्जाम ऑनलाइन होगा, आपका नियरेस्ट सेंटर पर ही जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा दो से तीन दिन में इसका भी एग्जाम समाप्त हो जाएगा, क्योंकि इसका पहले फिजिकल हो चुका है तो बहुत सारे कैंडिडेट फिजिकल में बाहर हुए होंगे, बहुत ही कम लोग बचेंगे इसके रिटर्न एग्जामिनेशन के लिए। तो ज़्यादा टाइम इसमें नहीं लगेगा इसके रिटर्न एग्जाम में। टीसीएस ही आपका एग्जाम कंडक्ट कराएगा, ऑनलाइन इसका एग्जाम होगा, इसमें आपका डाउट नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि इसका रिटर्न एग्जाम कब होगा, कब तक हो सकता है, किस मंथ में होगा। तो देखिए एक्सपेक्टेड डेट के बारे में बात करें, आपको पता होगा कि एचसीएम का एग्जाम जो चल रहा है वो 17 एंड 18 केवल दो दिन ही चलेगा। 17 एंड 18 जून को इसका एग्जाम समाप्त हो जाएगा। अब देखिए इनका एजेंसी तो हायर हो चुका है, अगर ये O M R based tradesman का कराएंगे फिर से इन्हें बाद में एजेंसी हायर करना पड़ेगा। तो यहाँ पर एक बार अगर इनका एजेंसी हायर हो चुका है तो ये ऑनलाइन ही कराएंगे और ज़्यादा टाइम आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि आप लोगों ने देखा होगा कि सेम एजेंसी यही सीआरपीएफ का एग्जाम भी करा रही है, उसमें भी TRADESMAN का था, जिसने भी भर्ती उसमें पेंडिंग में है वो सब लगातार हो रही है। तो इसमें भी भर्ती जो भी पेंडिंग में है बीएसएफ में वो सब भर्ती इस एजेंसी के थ्रू कंप्लीट करा ली जाएगी। और पिछली बार भी आपने देखा था कि TRADESMAN की भर्ती में जब इसका ऑफलाइन एग्जाम हुआ था तो पेपर लीक का मामला सामने आया था। तो इस बार बीएसएफ ऐसा रिस्क बिल्कुल भी नहीं लेगा, आपका एग्जाम ऑनलाइन ही होगा। और ऑनलाइन डेट के बारे में बात करें तो जुलाई में आपका रिटर्न एग्जाम कंडक्ट होगा। एक्सपेक्टेड है कि जुलाई के सेकंड वीक तक आपका रिटर्न एग्जाम हो सकता है, इससे पहले भी हो सकता है, किंतु मैक्सिमम आपको टाइम मिलेगा तो वो जुलाई के सेकंड वीक तक मिलेगा। तो आप लोग इस डेट को टारगेट करके चलिए कि जुलाई के सेकंड वीक में आपके रिटर्न एग्जाम होंगे और रिटर्न एग्जाम आपके जो होंगे वो ऑनलाइन ही होंगे। अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं इसके सिलेबस के बारे में कि क्या पूछा जाएगा। तो यहाँ पर देखें, हम बात करें इसके एग्जाम पैटर्न के बारे में तो आपके एग्जाम में टोटल हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे, दो घंटे का टाइम आपको मिलेगा, कंप्यूटर पर ही एग्जाम होगा। तो यहाँ पर देखें जनरल अवेयरनेस के 25 क्वेश्चन आएंगे, जीएस के 25 क्वेश्चन आएगा और यहाँ पर मैथमेटिक्स के 25 क्वेश्चन आएंगे और रीजनिंग के 25 क्वेश्चन आएंगे और यहाँ पर Hindi या फिर English, इसमें से आप कोई एक दे सकते हैं, इसके 25 क्वेश्चन आएंगे। तो टोटल यहाँ पर 100 क्वेश्चन आएंगे, दो घंटे का टाइम मिलेगा। और देखिए निगेटिव मार्किंग हो सकती है कि वन बाई फोर का दिया जाए, किंतु जब इसका ऑनलाइन admit card आएगा तो उसमें इसमें क्लियर मेंशन होगा। तो यहाँ पर आप लोगों का डाउट क्लियर हो गया होगा कि क्या पूछा जाएगा। बाकी सिलेबस सब वही रहता है, जो भी हिस्ट्री, जियोग्राफी, पॉलिटी जो भी जीएस में पूछा जाता है सामान्य सिलेबस, तो वही सब सिलेबस होता है। और इसमें जो मैथमेटिक्स आपको पढ़ना है वो यहाँ पर अर्थमेटिक ही पढ़ना है, तो जो नॉर्मल सिलेबस होता है रीजनिंग का सब वही पूछा जाएगा, कुछ एक्स्ट्रा इसमें नहीं आएगा। तो I hope आप लोग अपनी तैयारी करते रहिए। बाकी कोई डाउट आए कमेंट कर दीजिएगा, आगे का जो भी अपडेट होगा आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा। चलिए मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।